Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel So in this video, हम start करने वाले हैं lesson number 2 को इससे पहले unit number 1 and unit number 2 के lesson number 1 है उसको हमने cover कर लिया, यह हमारी third class है जिसमें हम lesson number 2 को discuss करने वाले हैं सारी चीजों को बिल्कुत structure way में समझने वाले हैं तो video जो है आपके लिए काफी जादा helpful होने वाले है साथ ही अगर video के end में आपको classes सारे concept clear हो जाए तो video को लाइक जरूर कर देना तो start कर लेते हैं अपनी class को तो सबसे पहले देखो lesson का name ही है e-marketing, e-telling, online services, e-action and online portal मतलब कि all over एक market के बारे में जब बिल्कुल electronic रूप से मतलब कि online तरीके से सारी services को provide किया जाता है तो इन activities के बीच में कौन-कौन से ऐसे point है जो कि यहां पर include होते हैं यह किस तरीके से जो सारा system है वो work करता है तो यहां पर इस chapter में इनी चीज़ों को समझने वाले हैं तो start कर लेते हैं अपनी classes को तो सबसे पहले देखो जो हमारा lesson number two का जो first point आता है first topic आता है e-marketing तो e-marketing का मतलब होता है कि electronic marketing electronic marketing का मतलब यह है कि जब जो market है वो अपना पूरा functioning बिल्कुल online तरीके से करने लग जाए बिल्कुल technology based हो जाए कि सारे काम को वो technology के उपर depend होकर सारे resources का use करने लग जाए और अपने business को काफी जादा जब advance बनाने लग जाते तो वो सारा जो काम है वो e-marketing के अंदर आ जाता है तो इनी सारे चीज़ों को यहां पर हम discuss करेंगे तो जैसे कि हमने लास्ट जो हमारी दो class हुई unit number one और unit number two का जो first lesson उसमे अब हमने यह चीज़तों पढ़ा ही था कि e-commerce के काफी सारे types होते हैं जिसके अंदर B2C B2B यह सारे चीज़े इंक्लूड किये जाते हैं इसको अपने लास्ट वीडियो में discuss कर लिया था यहां पे मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूं तक ताकि अगर आप भूल गया हों कि हमने Flipkart पे या Amazon पे किसी भी आदर app पे हमने वहां पे कोई भी समान को order किया है और वो जो समान है जो भी हमने order किया है वो सीधा business man से owner से सीधा हमारे घर तक आ जाता है बीच में कोई भी parties नहीं आती है बीच में कोई भी ऐसा person नहीं आता है सिरफ हमें सीधा समान मिल जा तो यह क्या है business to customer का ही example है उसके बाद है business to business मतलब जिसको हम B2B भी बोलते हैं इसका मतलब है कि मानलो जो दो बिजनस है दो अलग लग बिजनस आपस में जब लेंदेन करते हैं transaction करते हैं वहां पर एक businessman किसी भी चीज का जब ट्रांसफर दूसरे businessman के पास कर देता है उसके काफी सारे ऐसे point है जो कि e-commerce के अंदर include किया जाते हैं और इन सभी को अगर मिला दिया जाए और एक नाम दिया जाए तो वो कहलाती है e-marketing तो यही है सारी technology जिसके बेस पर आजकर market जो है इतना ज़्यादा advance हो रखा है तो I hope आपको यह idea लग गया होगा कि e-marketing है क्या जि इंटरनेट पर depend हो गया है इंटरनेट के थुरू ही सारे काम को वहाँ पर complete कर लिया जाता है उसके वाज हमारा next topic है trade cycle trade cycle का मतलब है कि जब हम चीजों के exchange करते हैं मतलब कि एक ओनर से लेके एक कस्टमर के बीच में जब समानों को पहुंचाया जाता है जो भी हमने order किया है तो उसके बीच में कौन-कौन से activities आते हैं मतलो कि trade जब होता है तो पूरा cycle किस तरीके से वहाँ पर create हो जाता है कि माल लो हमने किसी चीज को order किया है तो owner के पास उसको order मिला है तब ही तो उसने हमारे product को वहाँ पर ready किया है हमारे तक भेजने के लिए तो जैसी हमने order किया कवर कर लिया जाए तो वह हमारे trade cycle के अंदर आ जाते हैं तो इसके अंदर सबसे first point है pre-sales, pre-sales का मतलब है कि these phase consist और मतलब कि इसके अंदर ये include कि जैसे कोई supplier है पहले उसके पास से में order आता है यह search करता है कि कहा कहा से जो उसके customer है वह उसको sale कर मतलब समान के लिए order है कि sale करने से पहले जो भी उसको activities करनी है अपने supplier को find करना है अपने customer को देखना है कि हमारे customer कहा कहा से हो सकते हैं इस line का मतलब यह है कि माल लो एक state के अंदर से ही होगा यह state के बाहर से भी हो सकते हैं या दूसरे country से हो सकते हैं तो इस तरह की का जब idea लगाया जाता है अगर काम को मैनेजर समाल रहा है तो मैनेजर के दुवारा किया जाता है देन उसके बाद है एक्जेक्यूशन एक्जेक्यूशन के अंदर आ जाता है जैसे हमारे ओडर होगे हमारे डिलिवरी होगे कि जैसे ही हमने चीजों को ओडर कर दिया तो हमने तो ओडर कर दिया हमारे पास तो समान आ जाएगा लेकिन जो ओनर है उसको भी तो कुछ activities करनी पड़ेगी वहाँ पे तो वो क्या करेगा order को pack करेगा उसके regarding जो भी information होगा वो collect करेगा हमारी details को लेगा बिल को लेगा देन उसके बाद सवारे समानों को pack करके देन वो delivery के थुरू हमारे तक समान को पहुचा देगा तो यह execution है जहां पर इस तरह के activities को include किया जाता है मतलब कि हमें cash on delivery चाहिए या हम तुरंती cards के थुरू payment कर रहें तो यह जब हम settlement कर रहें आपस में जो transaction उसको हम जब complete कर रहें payment के थुरू तो यह आ जाएंगे हमारे settlement के अंदर उसके बाद आएगा after sales जिसमें हमारे तक पहुचा दिया जाएगा समान को उसके बाद में कु कई बार देखो कि आप free delivery का option रहता है कई बार यह रहता है कि आपको समान दे दिया अगर आपको पसंद नहीं है तो आप तुरंत रोटा भी सकते हो आपको कोई भी अलग से पैसे महां पर charge नहीं किया जाएगा तो यह सारे जो facilities है जिसको after sales के अंदर include किया जाता है तो यह कुछ cycle जैसे हमने बात तो कर लिया cycle है यह सारे काम है लेकिन cycle के मतलब trade cycle के अंदर भी कुछ point include के जाते हैं तो सबसे first point है repeat trade cycle जैसे कि इसके अंदर ऐसे include के जाएंगी जैसे हमारे regular होगे repeat transaction होगे मतलब कि दो commercial trading partner के बीच में जब जो transaction बार बार रिपीट होते रहते है यह रेगुलरली चलता ही रहता है तो उसको हम बोलते है repeat rate cycle इसको example के तुरू में बताती हूं माल लो आप एक businessman हो मैं भी businessman हो और हमें आपस में क्या करना है एक दूसरे की help के लिए मतलब कि हमें जो final product बनाना है तो वहाँ पर मुझे आपके समान की जूरुत है आपको मेरे समा तो जब हम बार बार ट्रांजेक्शन को repeat करते रहते हैं कि मैंने मालो आज order किया आपने समान भिजवा दिया दैन उसके बाद कुछ टाइम बाद फिर में आपको order दिया फिर order दिया तो इस तरीके से जो ordering का काम है इसी बिलकूल repeat चलता ही रहता है ट्रांजेक्शन का काम इ एक दूसरे को पर भरोसा हो जाता है तो वहाँ पर क्या है उधार भी काम हो चलते रहते हैं मतलब कि हमने order भी कर दिया हमारे पास order भी मिल गया लेकिन हमने payment को तुरंथ ना करके इन future करें रख लिया कि हम इन future जाके उसको पेमिंट करेंगे तो यहाँ पर क्या है जब आप प्रेट साइकल के इसके अंदर काम को कैसे इंक्लूड किया जाता है किस तरीके से किस प्रकार से हैं तो सबसे पहले देखो कि जो ट्रेट साइकल होता है कई वर जो इनके ट्रांजेक्शन है बिजनस तू बिजनस होते रहते हैं काफी टिपीकली हो जाते हैं थोड़ा सा यहांपर डिफिकल्टीज भी आ जाते हैं कई वर हम कंजिमब बिजनस भी करते हैं कहने का मतलब है कि हमारे जो साइकल है ट्रेट साइकल के के हो सकते हैं तो e-commerce के अंदर ही जब transaction को बार बार रिपीट करते हैं एक्चेंज करते हैं तो सारे activities को यहां पर हम समलित कर देते हैं include कर देते nature of trade cycle के अंदर जहां पर यह देखा जाता है कि trade cycle के अंदर कौन-कौन से point को include जाता है तो यहां पर आप इसको figure को भी देख सकते हैं यहां पर दिखाया गया है कि किस तरीके से सर्च हो गया यह डिलीवरी कर रहे आप्टर सेल्स दे रहे प्री सेल्स दे रहे तो यह सारे point यहां पर बताते हैं इसके बाद हमारे next point है supply chain supply chain का मतलब है कि जैसे कि एक customer है जिसने order किया है जो owner है जो समान को दुबारा customer तक पहुंचा रहा है मतलब कि order करने से लेके order मिलने तक जो बीच में activities सलती है जिसको मतलब कि समान को जब हम supply कर रहें बेज रहें तो यह जो एक chain बनती रहती है उसी को हम बोलते है supply chain तो यह किस तरीके से work करता है सबसे फर्सली जो customer है उसने क्या-क्या order दे दिया किसको दे दिया supplier को दे दिया supplier क्या करेगा उस इसको manufacturer करेगा manufacturer उनके पास already रहता है ल माल लो इसको example के तुरू समझ लेते हैं ज्यादा clear हो जाएगा माल लो आपने किसी चीज को order कर दिया कुछ भी समान हो सकता है वह वह आपने और तक में order दे दिया उसने देख लिया लेकिन at a time उसके पास वह समान नहीं है अब लेकिन उसको order मिला तो उसको complete करना तो supplier क्या करेगा वह हमारे लिए थोड़ा सा delivery को late करके हमारे लिए तुरंत manufacturing करेगा उस चीज को तो वह क्या करेगा चीजों को manufacturing करेगा या उनका order में अगर already बनी हुई है चीज तो उसको तुरंत हमारे तक पहुचाएगा तो यही एक तोर तरीका होता है मतलब एक पूरा तो supply chain के अंदर यही सारे चीज़े को include किया जाता है उसके बाद में नेक्स्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है online marketing online marketing का मतलब है कि किस तरीके से जितने भी बिजनसमेन है या जितने भी ऐसे कंपनी जो कि आज कल online प्लैटफॉर्म पे वर कर रही है कहने का मतलब है कि जब वह चीज़े सारे online तरीके से एक दूसरे के पास में ट्रांजेक्शन होने लगती है यह जो ordering के थूरू जो बिजनस इन ही सारे चीज़ों को हम डिसकस करेंगे जिसका नाम है online marketing तो सबसे पहले इसके अंदर पॉइंट इंक्लूड किया गया मार्केटिंग मार्केट सिग्मेंट शेर किस तरीके से जो मार्केट है उसके अंदर काफी सारे पॉइंट किया जाते है कस्टमर को कस्टमर तक बिजने से लेके after sales services मतलब को कितना सारा अवर करना पड़ता है और अगर यही बिजनेस ओनलाइन तरीके से चलता है कुछ ऐसे बिजनेसमें भी होते हैं जो कि अपना जो बिजनेस है फिसिकल तरीके से नहीं चलाते हैं बिल्कुल जगे जगे पर स्टोर को आपन नहीं करत कि अपने प्रोडक्ट के बारे में ई-मेल के तूह बात कर दिया हैं जनका मन करें और खर बात करनें तो सारी इंफ्लेंशन को रिडाउट करके देन हमसे ओ उवर और भी कर लें का इंफ्लेंसर मार्केटिंग होगे जहां पर हम लोगों को इंफ्लेंस करते हैं ज्यादा ज् वी तरफ में अट्रेक्ट हो जाए वायरल मार्किटिंग रहता है मोईल मार्किटिंग रहता है कि आज देखोगी जो एप यह काफी सारे एक्टिविटी इसको और काफी सार सुधायें परदान करती हैं जहां पर लोग मोईल के थुरू ही किसी भी ब्रांड का परचार करने ल यही सारे वर्क जो हमारे मोवाइल मार्किटिंग के अंदर इंक्लूड किया जाते हैं रेडियो और टीवी के तुरू ही काफी सारे अडविटीजमेंट किये जाते हैं जिससे और काम भी मिल जाता है इलेक्ट्रोनिक बिलबोर्ड सो जाते हैं सर्च इंजाइन हो गया जहां पर हम सर्च करके भी चीजों के बारे में डिटेल ले सकते हैं दैन उसके वाद़ हमारा मन करें तो हम उसको और भी कर सकते हैं पेपर क्लिक हो गया सोसल मीडिया मार्किटिंग हो गया जैसे आप दे दिखाई देने लग जाता है क्योंकि यह सारे डिजिटल मार्किटिंग के टाइप सी तो है जो कि कस्टमर को अपनी तरफ अट्रेक्ट करते हैं उसके बाद कॉंटेंट मार्किटिंग इमेल मार्किटिंग यह सारे पॉइंट को इसके अंदर इंक्लूड किया जाता है यह इसके अंदर जो सबसे फर्स्ट पॉइंट दिया गया है इटेलिंग इटेलिंग के अंदर पहले आप यहां पर इंग्जैंपल दे सकते हैं यह इसके अंदर इंक्लूड किया जाते हैं साथ ही इनके अलावा भी अपने बिजनस को बिल्कुल ओनलाइन तरीके से चलाते जै ने सकते हैं तो यही सारे इटेलिंग हैं जिसको ओनलाइन मार्केटिंग के अंदर समलित किया जाता है इंक्लूड की जाती है तो सबसे पहले यही बता रखा है कि यह वे बन गया है डिरेश के त्रूब कर देए सारी इसके ऐग्जैंपल देर रहें कौन-कौन से ऐसे अप है जहां पर जाकर लोग इन सबी चीज़ों को पर्चेस कर पाते हैं उसके बाद है इसके अंदर यह बताएगा कि यह जो कॉंबिनेशन है आज कर e-commerce का और रिटेल का कॉंबिनेशन है कि इसके अंदर किस तरीके से e-commerce को और रिटेलिंग का काम सारा यहां पर इंक्लूड किया जाता है उसके बाद है कि यह कस्टमर और रिटेलर दोनों के लिए काफी ज़्यादा benefit मिल जाता है कैसे benefit मिलता है मालों अगर हम customer की तरफ से बात करें तो हमारे लिए यह benefit मिल जयाता है कि अदुल आता है कितने बीचस को बढ़ा देंगो कि भीड़ी बढ़ा देंगा से घ्रीक होई जाता है उतने रुप्ए माइं पहुचाएं चाहते दोनों को ़ीमी प्राइimes का यहां पर काफी ज्यादा प्रोफिट मिल जाता है तो यह और यह आपर फाइदा होता है कि रिटेलर का बीच में जो एक समान को रहता है कि नुकसान होने के संभावना रहते हैं यह कहीं पर चोरी हैं तो इस तरीके से काफी सारे ऐसे रिस्क हो जाते हैं वो सारी यहां पर खतम हो जाते हैं तो इसलिए जो इ-marketing चला है यह सारे जितने भी यह ब्रैंडिंग चल रहे हैं आजकल मार्किटिंग में शॉपिंग का यह सारी कस्टमर के लिए और रिटेलर के लिए दोनों के लिए क काफी जादा benefit में हो सकते हैं यह मिलते भी है हो सकते हैं मतलब मिलते भी आजकल देखने को मिलते हैं उसके बाद है नेक्स्ट पॉइंट है टॉप e-commerce website in इंडिया कि भारत में e-commerce के जितने भी website चल रहे हैं जिसके थुरू हम चीजों को online order कर सकते हैं तो वहां पर इंडिय जो कि हमें सुविधा परदान करता है शॉपिंग का जहां पर हम सारी चीजों को ले सकते तो यह चीज आपको पता ही है कि हम सारी चीजों को ले सकते क्योंकि आप भी तो order करते ही होगे उसके बाद है हमारे नेक्स्ट मेंट है एडवांटेजिस of e-telling कि e-telling क्या-क्या फ राके हैं मधתחस्त बडलते है है और सारे यहाँ पर खतम होजाते है क्योंकि जो समान है सीधा से लेकर पहुंचा दिया बीच में जितने भी मेडियेटर आते हैं मध्यास्ताते वो खतम हो जाते हैं वो रियल बना रहता है मतलब कि जीतने अधीन बेचना चाता है उतने रुपे में ही कस्टमर तक पहुंचा दिया जाता है किस तरीके से कस्टमर के लिए और एक ओनर के लिए दोनों के लिए ही जो मैथेड चला है आज कल वो काफी ज्यादा सुभधा वला रहता है जहां पर असानी से डिलीवरी का पूरा प्रोसेस है कंप्लीट हो जाता है साथ पेमिन थे षीधेीं के सिम्ट में दिगा के से क्लड़ाने को हम पिंटिकी अगर मों करें पैमिन वर्यच कि देन में के सांट almost Śथक्राइश्ट पाहता हुगोगोी थिस्ट के सेव क्लिफीन आपकेसी सब्सक्राइब के बसे करेंट पर पाइसा पर लगा कर रखना पड़ता है जाहे वो समान बिके या ना बिके लेकिन उसको अपनी कोष्ट को लगा कर रखना ही पड़ जाती है इस वज़े से जो ओन-laiN-Marketing है मतलब ए-Marketing है वहां पर इन्वेंटरी के रिगार्डिंग इस चीज का भी बैनिफिट मिल जात है और सारे कस्टमर को भी मिलते हैं इसके बाद हमारे नेक्स्ट पॉइंट है ओन-laiN-Services ओन-laiN-Services भी वही है थोड़ा से इसमें पॉइंट एक दो और जो अलग चीज है वह यहां पर इंक्लूड हो जाती है कि किस तरीके से जो एक सप्लायर है करने वाला जो परसर है म कौन-कौन से स्ट्राटीजी को अपनाता है कौन से ऐसे रनीतिया नीदियों को अपना कर कस्टमर तक सारे समानों को पहुंचाने का काम करता है मतलब कि सर्विस को जब ओन-laiN तरीके से प्रोवाइड की जाती है तो इसमें कौन-कौन से मैध़ड कौन-कौन से टाप सिया मतलब कि जो सर्विस को प्रोवाईड कर रहा है उसके दक्षता को अबहने को मतलब की जो सर्विस को प्रोवाइड कर रहा है efficiency को बढ़ाता है इन्हेंस करता है उसके बादे it reduce cost and cycle time कि यह क्या करेगा लागत मतलब cost जो वहाँ पे लग रहा है उसका जो खर्चा वहाँ पर पढ़ रहा है उसको कम करेगा reduce करेगा साथ ही साथ जो एक cycle चलता रहता है जो अभी अभी हमने डिसकस किया था पूरा order से लेकि order को पहुचा रहे तक कि बीच में जो भी उनका cycling रहता है उसके time को कम करता है मतलब कि कम से कम time में सारी facilities को provide कर दी जाती है दन उसके बाद बाद है इट helps in contract compliance and customer रचिये customer तक पहुचाने में सारी चीज़ों को compliance करने में काफी जादा help करता है दन उसके बाद हमारा next point है e-collaboration इसका मतलब भी same ऐसे है कि जब cross enterprises technology के तुरू आपस में transaction होगा interaction होगा तो वहाँ पर ये facilities की collaboration के तुरू प्रोवाइड की जाती है इसके अंदर कुछ इसके फाइदे हैं सबसे पहले है design cycle time कि यहां पर क्या है cycle का टाइम में उसको design किया जाता है framework बना लिया जाता है कि किस तरीके से चीज़ों को structure way में complete होगा देन उसके बाद है कि यहां पर चीज़ों को भी reuse किस तरीके से किया जाएगा इसको भी यहां पर design कर लिया जाता है साथ ही साथ revenue को भी यहां पर fix कर लिया जाता है सारी चीज़े बिल्कु काफी सारे फाइदे होते हैं advantages होते हैं जैसे कि lead to margin की यहां पर क्या जो एक margin बना रहता हर product पे कि उस product से कितना जदा हमें मिलने वाला उसको lead करता है हमारी accuracy को हमारी flexibility को यहां पर decide कर लिया जाता है मतलब कि आपको accuracy तो मिलेगा ही मिलेगा साथ में flexibility भी मिल जाती है सारे services क inventory का level है वो setup हो जाता है मतलब कि inventory को सही तरीके से control हो पाता है then उसके बाद on time delivery की facilities यहां पर provide कर दी जाती है मतलब कि जो customer है उनको time पर delivery की जाएगी जिस से जो owner है उसकी business के एक तरह से goodwill भी बन जाती है साथ ही साथ उसका business जो है वो भी सही तरीके से यहां पर चल पाता है देन उसके बाद है integrated delivery इसके अंदर भी काफी सारे फायदे मिलते हैं जैसे कि logistic cycle drive हो जाता है cost reduce हो जाता है lay time fix हो जाता है देन उसके बाद हमारा next point है online marketing online marketing भी same ऐसे ही है जहां पर जैसे कि हम services को provide कर रहे है तो जो services को provide करने का पूरा जो activity circulate करता रहता है चलता रहता है तो जब इन सारे चीज़ों को ही online तरीके से provide के जाती है तो वही कहलाती हमारी online marketing जहां पर जो market है अपना पूरा वर्ब जो है online तरीके से करती है चाहाँ उनका product selling का काम हो चाहाँ services को provide करने का काम हो सारा काम जो है बिल्कुल online तरीके से जलता है इसके अंदर काफी सारे फायद को लेते हैं क्योंकि फीजिकल स्टोर के थूरू तो वहाँ पर आसपास के लोग हमारे समान को खरीद पाएंगे हमारी services को ले पाएंगे बट अगर हम online services को provide करें तो दूर बैठे कस्टमर भी हमारी customer बन सकते हैं एंड हमारे product को भी purchase कर सकते हैं साथ ही साथ अगर हम services को provide कर तो दूर बैठे हुए भी वह हमारी services को लेने के लिए रैडी हो जाते हैं तो यह सारे पॉइंट थे जो कि हमारे marketing के अंदर online marketing के अंदर इंक्लूड किये जाते हैं चाहे हमारा जो process चल रहा है या जो भी हम activities कर रही है सारा हमारा online हो जाता है इस वज़े से हम इसको electronic tools या electronic system भी कहते हैं तो इसको दो पार्ट में divide करते हैं direct material procurement इसके अंदर क्या किया जाता है जो raw material है या component जिसकी need होती है production के लिए कि जब समान को बनाना हो मतलब कि हम final goods को बनाएंगे customer को provide करेंगे तो उससे पहले हमें कुछ raw material की जरूरत रहती है तो यहां पर क्या है कि raw material को direct provide किया जाता है साथ ही साथ जो material है उसको use करने का तोर तरीका जो भी है मतलो supplier तक ही सारी facilities को provide की जाती है उसके बाद है e-procurement for direct material कि जो e-procurement चलती है उसको direct material के लि जो भी direct material की जुरूरत है वहां पर बता दिया जाता है उसके बाद चीजों को requirement के according ordering कर दी जाती है कि हमें किस किस समान की जुरूरत है उन सभी को बिलकुल सही तरीके से supplier के दूआरों पर पहुंचा दिया जाता है यही सारा जो काम है तो directly जब जो नीडिड परसन है तो ज इस तरीके से पहुंचाते है थ्रूँ e-procurement के थ्रूप जब इसके अंदर बात करते हैं तो यहां पर जो product रहते हैं काफी low value के रहते है जहां पर लेकिन उनका जो ordering का एक volume रहता है वह काफी ज़्यादा हाई रहता है मतलब कि उनका वैल्यू कम रहता है बर जो उनका ordering र जो परती है साहतीि हो एक रहते हैं मतलल है वहां ठीक अघ्ट किस तरीके से प्रौवाइव थिचिसक तरीके से sto happened कि यहां पर हम बस यह देख रहें कि जो टाक्वरेव फैपरि तो इसके ऑनदर पर फैसे हैं इसके थुरू जो मैटेरियल है वो ओनलाइन तरीके से प्रोवाइड की जाती है तो जैसे कि सेलर सिल्क सोलूशन हो गया बायर के साइड से देखा जाएगा सोलूशन जो थर्ड पार्टी है उन सभी को यहां पर इंक्लूड किया जाएगा कि या नुसके बाद अुद्ध Soldier online portal ऑलनe पोटल का मतलब ऐसा होता है चहाँ प्लैट वह जो भी एल्री इस सिस्ट्रम चल रहा है रॉनलाइन तो अप्लेट्फोर्म मिल जाता है जहाँ पर जो विभर मतलों को उस अमानory को वבץ कृडप्र और सेल करेंगा वह भी यहां पर औ इस तहीं हमारे पास में इसको कच्छा माल बोलते हैं उसका यूज करके हम अपने फाइनल प्रडक्ट को त्यारे करते हैं तो यहीं हमारा manufacturing कहलाता है, तो manufacturing के बीच में काफ़ी सारे process रहते हैं जहाहाँ पर semi manufacturinginä- pre manufacturing हो गया तो काफ़ी सारी काम इसमलित क्या जाता है तो यहाँ पर क्या है, जो production है, जहाँ पर काफी सारे efforts को include किया जाता है तो यहां पर क्या हो जाता है इस चीज को require किया जाता है कि काफी सारे component के हमें जरूरत परती है जैसे कि wheels हो गया, seat हो गया, engine हो गया, gearbox हो गया, मतलब यह depend करता है हमारे product पे कि हमारा product कैसा है, उसमें कौन-कौन से समानों की जरूरत है manufacturing के दोरान, तो यह सारा हमारा थोड़ा भी आजकर complete किया जाता है, तो इसको कैसे करते हैं, यही चीज है हम यह पर discuss करने वाले हैं, तो सबसे पहले है e-commerce application in wholesale, जो wholesale जो product को provide करने का जो तरीका होता है, जहां पर समानों को थोक रूब में, थोक में कहने का मतलब है कि जब किसी भी retailer दुआरा, seller दुआरा, जब काफ दूस किया जाता है, कैसे किया जाता है, माल एक्जाम्पल के दूस को समझते है, कि एक परसन है, जिसने wholesale का business खोल रखा है, किसी भी product को क्या करेगा, कम्पनी से, मतलब डाराक्ली उस company से आपस में, जो भी उनका बातचीत होगा, उसको fix कर लेंगे, कि किस तरीके से समानों को अपने पास में ले लेगा, और वहां पर मतलब कि उसको फिजिकल रूप से अपने पास में ना रखके भी goods को क्या करेगा, कम्पनी से directly बात कर लेगा, अपने through goods को या services को अपने अंडर ले लेगा, जो भी जो फुटकर व्यापारी रहेंगे, मतलब कि जो छोड़ समान को directly वहां तक पहुचा देगी, इसको दूसरे तरीके से समझते हैं, मालों को या company है, जो A person है, वो wholesaler है, जो B person है, वो फुटकर व्यापारी है, मतलब कि उसका छोटा से दुकान है, वो छोड़ छोड़ अमाउंट में समानों को खरीद के, इसको customer तक पहुचाता है, तो A person क्या करेगा, company से बात कर लेगी, उस समान को अपने अंडर लेगी, और जैसे ही, जो C person है, मतलब जो फुटकर व्यापारी है, जैसे ही उसको order देगा A person को, A person क्या करेगा, direct company से बात करके, company के समान को direct company से लेके, फुटकर व्यापारी C person तक पहुचा देगा, तो इस में समान को इधर सुधर ले जाने का यह सारा खर्चा बच जाता है जो स्टॉक में रखना पड़ेगा समान को उन सभी की बचत हो जाती है तो यहां पर इसलिए जो हॉल सेलर है आज कल पर इकोमर्स का फाइदा सारे परसन को यहां पर मिलता है चाहिए वो कस्टमर हो चाहिए वो होल सेलर हो चाहिए रिटेलर हो मैं तो किस तरह के अभी वह बिजनस से जुड़ा हुआ हो दैन उसके बाद है प्रॉल्म आप ट्रेडिशनल होल सेल सिस्टम कि जब और इकोमर्स न पर आपड़े सकते हैं कि अगर मालो कोई भी e-commerce नहीं है कोई भी यहां पर प्लैटफोर्म नहीं है तो कौन-कौन से पर्लबम क्रेट हो सकते हैं फिर्ट पर्लम यह क्रेट हो सकता है कि यहां पर जादा-स ज्यादा अमाउंट में चोंचाना पड़ेगा ताकि आगर सामने प्रॉलम भी बोलते हैं तो इसी चीज़ को यहां पर डिफाइन किया गया है सबसे पहले यह बताएगा कि मार्केट फॉर्स में जैसे होल सिस्टम के अंडर्गोन काफी सारे ग्रेट चेंजिस हुए थे जिसके थुरू जो एंटरप्राइज होते हैं जो मार्केट हुआ चलता ही रहता था वहां पर चीज़ों को स्पैसलाइजेशन का मैथड का यूज नहीं किया जाता था मतलब कि वहां पर जो एक आजकल ट्रेडिशन मतलब टैक्निक जो चल रही है इन सभी का वहां पर इतना जादा चलन नहीं था जिस वज़ए से उनको समान को लेके बार- जो होलसेलर है जितने भी पार्टीस हैं जिनको एक ओमर्स के बारे में पता चलने लगया तो जब वे सारे परसन इन सभी का फाइदा उठाने लगे तो इस तरीके से यहां पर इस पॉइंट में यह बताया गया कि इस तरीके से जो ये चेंजिस आया बाद में एकोमर्स के आने के बाद तो इन सभी का रोल क्या हुआ मतलब कि इसने अपनी महत्तव को किस तरीके से दिखाया होलसेल के अंदर तो यहां पर देखों बताया गया है कि मार्किट इकॉनमी में जहां पर लो ओपरेटिंग कोस्ट का फाइदा होता है एकसेस हो जाता है इनफर्मेशन का मतलब कि जो भी रिस्पोंस है जो भी हमारे इनफर्मेशन उसको तुरंथ ही एक दूसरे कंट्रीज में भी हमारे प्रोड़क्ट की सेलिंग प्रचेजिंग होने लग जाती है तो वहां पर क्या होता है कि इसका ग्लोबल रूप से पहुच हो जाती है कि हमारे इन्वीकषयर को टेक्नोलोजी को जो भी हम प्रोड़ करना चाते हैं उसको बिना किसी प्रोल्म के भी और और हीप्लोबार्भ cs उसके साथ में जो कोश्ट वो गया था कम तो इसका फाइदा इक हुआ उसको आने के बाद हुआ था किसको हुआ था होल सेहलर को यहां पर बताएएगा है कि से अपने रोल को निभा के होल सेलर के लिए काफी सारे बैनिफिट्स को यहां पर वास के के étais दन उसकी पार सब दने को लॉज प्रक्राजेंशन कॉस्ट किलोव आप कर्यांगा सामान को अन्यज 드lesaut न कि स्मान को सब्सक्राइख पू उसको lower cost पे कैसे हम उसको maintain कर सकते हैं या किस तरीके से कर सकते हैं तो सबसे पहले जो e-commerce ये इस तरीकी की facilities को provide करता है जिसके थुरू जादा जादा profit margin को gain किया जाता है नए-ने opportunities को लिया जाता है किसी भी businessman के लिए ये सारे जो फाइदे हैं ये यहाँ पर e-commerce के थुरू मिलते हैं इसके साथ में जो e-commerce काफी सारे support करता है जैसे low operating cost हो जाता है access to information हो जाता है quick response मिल जाता है तो यहाँ पर ये सारे काफी सारे ऐसे फाइदे हैं जहाँ पर जो एक businessman है जो कि अपने business को सही तरीके से चला रहा है वहाँ पर उसको cost भी कम पड़ जाती है साथ ही वो अपने business को सही तरीके से काफी लंबे time के लिए maintain रख पाता है क्योंकि आजकल जो इतनी सारे technology है तो किसी भी businessman के लिए काफी सारे इससे फाइदे मिलते हैं जो कि traditional तरीके में नहीं मिलता था तो यहीं सारे फाइदे हैं जो कि एक customer को मिलते हैं आपको यहां तक सारे चीज को clear हो गया होगा साथ ही आप यहां से थोड़ा बहुत ideas भी लगा सकते हो क्योंकि आप college में आ चुके हो और आपका जो syllabus है वो इस तरीके का idea देता है आपको थोड़ा बहुत यहां पर define करता है लेकिन आपको इसके साथ में knowledge भी काफी सारी होनी चाहिए तो आप इन lines को पढ़के और वीडियो के थूरू चीजों को समझ के काफी सारे ideas लगा सकते हो जो कि यहां पर given नहीं भी किया गया तो कहने का मतलब है चीजों को clear रखना और सही तरीके से पढ़ते जाना जिस तरीके से मैं चीजों को define कर रही हो तो आप चीजों को समझना चीजों को relate करना की कॉसस करना कि मैं क्या बताना चाहरी हूँ कि किस तरीके से जो हमारा market है वो चलता है आज के time में तो साथ ही अगर कोई भी डाउट हो तो आप कोमेंट के थुरू पूछ के और अपने डाउट को clear भी कर सकते हो उसके बाज हमारा next point है online learning यह काफी जादे important topic है इस पर चाहे highlight कर लेना कि यह most important topic है क्योंकि यह topic है यह हर जगे में देखने को मिलेगा आपको मतलब first time में भी आगे जाके आपका कुछ ऐसा subject रहेगा first time तो चलो आपका हो रहा है मतलब कि आगे कि जितने भी semester आएंगे तो 6th semester हो गया 5th हो गया then उसके बाद अगर आप दूसरे courses कर रहें एंगों कर रहें MBA कर रहें तो वहां पर भी जो यह है यह जो topic है यह आपको देखरों को मिल सकता है तो इसको ध्यान से समझना तो सबसे पहले देखो online learning को पहले हम simple तरीके से समझ लेती कि online learning क्या है जैसे कि कोई भी universities जब अपने पढ़ाई के facilities को बिलकुल ऐसे पहुचा दिया जाए कि दूर बैठा हुआ कोई student भी उस चीज का लाब उठा सके वो सारा जो सुबिधा है यह सारे जो facilities प्रोवाइड क यहां पर क्या है कि यह दिली की में यूनिवर्स्टी है लेकिन यहां पर आज कल क्या होगा कि देश के जो कोने में जो कोई स्ट्रेट है ना वहां के बच्चे भी यहां पर आके admission ले रहें तो ले रहें अब ऐसा तो नहीं है कि वह वहां से रोज रोज यहां पर आएंगे करते हैं वहीं दूर बैठ़े बैटे ही एसनल के सारी फैसलिटी इसको ले रहा है कốngकि ऐसारी फैसली ऌसको प्रॉइड कर रहा है जैसे उसी को सटड़ी डिएम्ट कर रहे है अंदर आजाता है आप वीडियोस के ऑगी बात कर लो चोड़ा सी चोटा हो जाता है। ज्याधा तर– Champions की वात आता है नहीं को फेसलीटिव कर रहे हूं। या चाहे आपको information लेना हुआ आपका exam कब होने वाला है या मतलब all over जो सारे information है जो कि हमारे colleges के दुवारा हमें provide की जाती है यह सारा हमारे online facilities के अंदर आ जाता है तो यह तो चलो इसका simple सा definition था लेकिन जो online learning है इसका जो platform है काफी जादा बड़ा हो गया है इसके अंदर काफी सारे जो point है जैसे e-pustkar हो गया e-pustkar द्वार हो गया video lecture हो गया library आजकल provide की जाती है यह काफी सारे point है जिसको यहाँ पर हम discuss करेंगे तो आपको पहले इसका simple meaning तो समझ आ गया होगा कि online learning क्या है तो यहाँ पर भी यही बताया गया school of open learning हो गया इगनू हो गया जो कि आजकल बहुत ही जादा popular में है क्योंकि यह जो online learning के जितने भी facilities है content है यह सारे यहाँ पर available किये जाते हैं website के थूँ जहाँ पर आपको study material हो सब्सक्राइब करते हैं तो यही हमारा जो में पॉइंट है online learning के अंदर आ जाता है यहां से आप देख सकते हो कि यहां पर screenshot को दिया गया है कि किस तरीके साब study material को download कर सकते हो जैसे आप अपने ही सब्जेक्ट के लिए download करते हो सेम ऐसे सारी universities जो है अपने अपने student को provide करती है चाहे वो इगनु हो चाहे वो एसोल हो मतों कोई भी उनिवस्टी तो वह इस तरह के facilities को provide करती है लेकिन online learning में आज के टाइम पर सबसे जादा facilities इगनु और दिवस्वल यही प्रोवाइड करते हैं बाकी उनिवस्टी भी प्रवाइड करती है बट आज के टाइम में इग प्रेंड का दे रहा यहां पर यहां पे worship में ढालोड कर सकते हैं कि मत्लब यह है कि आज कब ब्रेड़र का हो पोस्ट ग्रैजुएट का ओ मार्ैड Great कि सब्सक्राइब को में में चांपकर ग्या है इंप्लीमेंटिंग इंप्रोक्रुंट्रMK يो अ मतलब यह है कि तो उनकी द्वारे एक्सपेक्ट किया जाता है कि वह जादा ज़ादा maximum benefit को प्रोवाइड कर सके एट प्रोकुर्मेंट सिस्टम के थूँ साथ ही साथ ही जो lower cost facilities पर मतलब कि जो हमारा मतलब किसी बो और गयनाजेशन के साथ में और बाद में जब चीजों को बड़े अमाउंट में खरीद के और फिर फैसलेटिस को प्रोवाइड कर सके उसके बाद है कि लिमिटिंग नमर ओफ सप्लियर बाइच चोजिंग अल्ली एफिशियंट कंपनी एज प्रेफिशियंट क तरीके से प्रेक्टिस कर सके और इस चीजों को अडॉप्ट कर सके अपने आप में इस चीज को समलित कर सके तो उसके बाद यह नेक्स जो पॉइंट बता है कि यहां पर यह सारे जो एक्सपेक्टेशन हैं यह किसी भी संस्था के दुवारा एक्सपेक्ट किया जाता है आज किस क्लास में हमने किया है आपको सारे पॉइंट सही तरीके से क्लेयर हो गया होगा कहीं पर भी कोई डाउट को मत रखना क्योंकि डाउट को क्लेयर करते हुए चलना काफे जादा इंपोर्टन हो जाता है तब ही लास्ट में जाके वह जो टोपिक रहता है कर लेगे मतलब कि जो हमारी नेक्स क्लास आईगी उसमें आपका यूनिट नमर टू है वह कंप्लीट हो जाएगा तो आज किस क्लास में बस इतना ही रख लेते हैं अगर आपको वीडियो सही लगे क्लास के थुरू आपके कॉंटेंट आपके असलेबस जो है आपका जो तक लिए बाई एंड टेक क्यों